हेलो एवरीवन, मेरा नाम है विवेक सैनी और आप देख रहे हैं वीवूज ऑटो व्लॉग्स। आज की इस गाड़ी पे हम फोकस करने वाले हैं, क्या ये रियल वर्ल्ड में इतनी प्रैक्टिकल है, क्या आपकी फैमिली के लिए, आपके छोटे छोटे बच्चों के लिए या फिर आपके छोटे से घर के लिए इतनी कम्पैक्ट साइज़ की गाड़ी क्या ये फील कराती है, महसूस कराती है, इसके बारे में पहले बात करेंगे। इसके कंपटीशन का बात करें तो सबसे टफ कंपटीशन डिज़ायर है। ऑब्वियसली इसके आने से डिज़ायर में कहीं ना कहीं सेल्स में अंतर तो आया है। अगर इस गाड़ी के प्राइस की बात करूँ तो जिस इंट्रोडक्टरी, जी हाँ मेरे शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, मैं इंट्रोडक्टरी वर्ड का यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि पहले कुछ कस्टमर्स को ही इस प्राइस सेगमेंट में ये गाड़ी अवेल कराई जाएगी। बीस हज़ार कस्टमर्स के बाद में शायद इसके प्राइसेस में काफ़ी अंतर आए, ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार रुपये का अंतर मैं महसूस कर रहा हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं, इस गाड़ी की प्रैक्टिकलिटी देखने की कोशिश करते हैं, क्या ये real life में इतनी प्रैक्टिकल फील कराएगी। Let's just start this video. लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें और ऐसी ही कुछ ऑटोमोबाइल से जुड़ी हुई जानकारी को जानने के लिए जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आपके पास मेरी वीडियो पहुंच सके। नीचे दिए गए इंस्टाग्राम आईडी पे भी मुझे फॉलो कीजिए ताकि आपकी कुछ विशेष के अकॉर्डिंग मैं कुछ वीडियोस बना सकूं। वहां पर मुझे मैसेज करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए करते हैं स्टार्ट। ये सबसे पहले बात करें इस गाड़ी की कंपैक्टनेस की, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट फैक्टर है। चार मीटर के अंदर आने वाली ये सेडान जरूर कंपैक्ट है, क्योंकि चार मीटर के अंदर जितनी भी गाड़ियां आती है वो बनी ही इसलिए होती है कि वो आपके घर के गैराज में इजीली फिट हो जाए। लेंथ, विड्थ और हाइट की बात करें तो three nine nine five millimetre की इसकी लेंथ है, width one six nine five millimetre and one five zero one millimetre की इसकी हाइट। व्हील बेस पैंसठ मिलीमीटर बढ़ा के अब कर दिया गया है two four seven zero millimetre और ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में भी ये पाँच मिलीमीटर बढ़ी है, यानी कि अब बढ़ के इसकी ग्राउंड क्लियरेंस हो गई है एक सौ सत्तर मिलीमीटर। बूट स्पेस की बात की जाए तो टॉप इन क्लास आपको बूट स्पेस यहाँ पे मिलता है, चार सौ बीस लीटर का बूट स्पेस जो इस सेगमेंट में अभी तो सबसे ज्यादा है। वही इस गाड़ी के वेट की बात करें तो तीन नौ सौ चौबीस किलोग्राम पेट्रोल में और एक हज़ार तेईस किलोग्राम डीजल वेरिएंट में आपको मिलता है। केबिन स्पेस की बात की जाए तो यहाँ पर स्पेसिंग के मामले में HONDA का कभी भी कोई जवाब नहीं रहा है, चाहे वो जैज़ हो या फिर हो डब्ल्यू आर वी, तो हमेशा केबिन स्पेस के मामले में होंडाज का कहना भी यही है, मशीन मिनिमम मैन मैक्सिमम की फिलॉसफी को फॉलो करते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा रिलैक्सिंग पोस्चर आपको मिलता है। यहाँ पर मैं बैठा हुआ हूँ, एक बहुत ही अच्छा under thigh support, six way adjustable seats और यहाँ पर एक डेड पेडल मिलता है, हालांकि इतना अच्छा डेड पेडल मैं नहीं कहूँगा। स्टीयरिंग की बात करें तो यहाँ पर भी माउंटेड कंट्रोल्स दिए गए हैं। राइट साइड में क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड बटन्स और लेफ्ट साइड में इंफोटेनमेंट सिस्टम से रिलेटेड बटन्स दिए गए हैं। वही अगर मैं प्लास्टिक क्वालिटी की बात करूं तो थोड़ी सी हार्ड प्लास्टिक है, बट मुझे काफ़ी प्रीमियम लग रही है। अंदर से पियानो फिनिशिंग दी गई है steering as well as interiors पे, और यहाँ पर दिया गया infotainment system one of the top in class ज़रूर मैं कहूँगा। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और नीचे कुछ स्विचेस दिए गए हैं। यहाँ पे one point five ampere and one ampere का चार्जिंग ब्रैकेट्स दिए गए हैं ताकि आप अपने फ़ोन को यहाँ पर चार्ज कर सकें। साथ ही साथ ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट आपको दिया गया है। प्रैक्टिकलिटी की बात करें फर्स्ट रो में तो आपको यहाँ पर दो बॉटल होल्डर्स या can holders, साथ साथ एक स्लॉटिंग आगे और एक स्लॉटिंग हैंड ब्रेक के नीचे दी गई है। राइट साइड की पॉकेट्स की बात करें तो यहाँ पर भी आपको एक लीटर की बॉटल होल्डर और साथ साथ मैगजीन होल्डर भी यहाँ पर मिल जाता है। तो वही सन वाइजर्स पे आपको पैसेंजर साइड तो मिरर मिलेगा, लेकिन ड्राइवर साइड यहाँ पर कोई भी पॉकेट तक नहीं है ताकि अपने आप कार्ड या लाइसेंस को होल्ड कर सकें। I R V M भी आपको टॉप एंड में ऑटोमेटिक नहीं मिलता है, आपको यहाँ पर मैनुअल से ही काम चलाना पड़ता है। तो वही अगर मैं सेकंड रो की बात करूं तो बहुत अच्छा लेग रूम आपको यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। You can easily put your legs here, जो आराम से मुझे यहाँ पर कोई तकलीफ नहीं हो रही है। एक can holder या बॉटल होल्डर आपको यहाँ पर मिलता है। पावर आउटलेट आपको ट्वेल्व वोल्ट का पीछे भी दिया गया है। हाँ, एसी पीछे, एसी के वेंट्स पीछे ज़रूर मिसिंग है, बट इसका जो एयर कंडीशनिंग यूनिट है, literally I am very impress with Honda का diesel as well as petrol में लगा हुआ कंप्रेसर एसी का काफ़ी एफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाता है केबिन को कूल डाउन करने में। और बात करें यहाँ पर प्रैक्टिकलिटी की अगेन, तो एक बॉटल होल्डर यहाँ पर आपको मिलता है, एक बॉटल होल्डर दूसरे साइड, साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक माउंट मिलता है so that you can hold easily, वो हर एक गाड़ी में मिलता है। एक चीज़ की कमी जो मुझे यहाँ पर लग रही है वो है हाइट एडजस्टेबल हेड रिस्ट्रेंट्स। मुझे यहाँ पर ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, शायद छोटे या मेरे से ज़्यादा बड़े लोगों को यहाँ पर तकलीफ़ हो, छः सवा छः फुट के लोगों को यहाँ पर तकलीफ़ हो। हेडरूम जो है मैं एडिक्वेट ही कहूँगा, शायद इतना अच्छा छः फुट के लिए लोगों के लिए ना महसूस करा पाए। हाँ, सीटिंग पोस्चर जो है वो बहुत अच्छा है, रिक्लाइन एंगल काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग डिस्टेंसेस में आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है क्योंकि अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा दिया गया है इस गाड़ी के साथ में। यहाँ पर आपको एक आर्मरेस्ट मिलता है जिसमें दो bottle holders, again increasing the practicality of the car. और एक चीज़ जो मैंने नोटिस करी, लेग रूम बढ़ाने के लिए कर्व्ड आउट सीट्स दी गई हैं। फ्रंट के जो हेड रिस्ट्रेंट्स हैं वो इम्पैक्ट मिटिगेशंस के साथ में दिए गए हैं। ओवरऑल स्पेस काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा शोल्डर रूम, काफ़ी अच्छा leg room and adequate head room मैं कहूँगा इसको। स्पेस के मामले में गाड़ी में आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है।
पीछे की सीट्स हालांकि दो लोगों के लिए ही बनी है, but you can adjust fifth one as well because the floor hump is very low. तो यहाँ पर अगर पांचवा बंदा जो बैठेगा उसको ज़्यादा इरिटेट नहीं करेगा फ्लोर हम्प भी। बात करते हैं एक और प्रैक्टिकलिटी यूनिट, यानी कि जो बेस्ट इन क्लास है, बूट स्पेस। जो बूट है इसका वो काफ़ी डीप है, यहाँ पर लोडिंग लिप भी कम ही है, आसानी से आप सामान डाल सकते हैं, आसानी से निकाल सकते हैं और काफ़ी कर्व्ड आउट है। चार सौ बीस लीटर का आपको यहाँ पर बूट स्पेस मिलता है। बट हाँ, आपको यहाँ पर एक इल्यूमिनेशन लाइट मिलती है जो प्रैक्टिकलिटी को ऑब्वियसली बढ़ा रही है। वही एक चीज़ और कि यहाँ पर इंसुलेशन नहीं दिया गया है और यहाँ के जितने भी वायर्स हैं वो नज़र आ रहे हैं, तो थोड़े से अगली नज़र ज़रूर आते हैं। हालांकि वो बहुत ही कम सेडान्स में दी जाती है ये वाली इंसुलेशन या फिर ये वाला कवर। बेस एंड से ही पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं जो बहुत अच्छी बात है। तो चलते हैं एक छोटी सी राइड पर और जानते हैं इसके बारे में कुछ और चीज़ें, जैसे कि इसका इंजन कैसा परफॉर्म करता है। This one is the one point two litre petrol engine जो नाइन्टी पी एस पी के पावर प्रोड्यूस करता है एंड एक सौ दस न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो देखिए, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, कंपैक्टनेस की मैं बात कर रहा था और कॉम्पैक्ट है गाड़ी, स्पेस अंदर से काफ़ी अच्छा है, आपको मैंने पहले बताया भी था। और जब आप अपने गैराज के लिए प्लान कर रहे हो तो अंडर फोर मीटर मेरे ख्याल में कुछ और प्रॉब्लम नहीं आने वाली है।
जब भी हम लोग गाड़ी खरीदते हैं तो मेरी तंग गलियों से ये गाड़ी निकल पाएगी कि नहीं निकल पाएगी, या फिर मेरे गैराज में ये कार फिट हो पाएगी कि नहीं फिट हो पाएगी, ये एक क्वेश्चन ज़रूर आ, सामने आता है गाड़ी खरीदने से पहले। आपके गैराज की फोर मीटर के अंदर अंदर लेंथ है तो this would be the best choice in this segment. Sedan की मैं बात कर रहा हूँ, एंट्री लेवल या कम्पैक्ट सिडैन की मैं बात कर रहा हूँ। वही अगर इसके पेट्रोल इंजन की बात करें, काफ़ी पंची पेट्रोल इंजन है, मुझे उसमें कभी लैग महसूस नहीं हुआ। नाइन्टी पी एस पी की पावर प्रोड्यूस करता है। और जब डीजल इंजन की बात आती है तो उसका डीजल इंजन सी वी टी में हालांकि अस्सी बी एच पी ही प्रोड्यूस करता हुआ नजर आएगा, लेकिन आपको कहीं पर भी वो अंडर पावर महसूस नहीं होने वाला है और आपको माइलेज काफ़ी अच्छा देगा। तो अगर आप मैनुअल वेरिएंट खरीद रहे हैं तो उसके साथ में आपको हंड्रेड बी एस की पावर पड़ती है। पहले एन वी एच लेवल बहुत घटिया थे इस गाड़ी के जब हम डीजल इंजन की बात करते थे, but thanks to Honda engineering बहुत अच्छा केबिन नॉइज जरा सी भी नहीं है diesel as well as petrol engine में। डीजल में आपको थोड़ी सी महसूस होगी, वो इसलिए क्योंकि एक डीजल इंजन ऑब्वियसली ज़्यादा वाइब्रेशन और नॉइज प्रोड्यूस करेगा ही comparative to petrol engine. But हाँ, जब पेट्रोल इंजन की बात आती है then it is one of the best and one of the most refined one point two petrol engine.
Hands down to petrol engine. Petrol engine efficient भी काफ़ी है, चार पांच लोग अगर आप बैठ रहे हो तो वो कभी भी अंडर पावर फील नहीं करेगा। इसके साथ साथ जब आप हाईवे क्रूजिंग कर रहे हो तो आपको एक लॉन्ग एक्सेलरेशन में ज़रूर हेल्प करेगा, both petrol and diesel engine. Steering feedback काफ़ी अच्छा है। अगेन मैं बात करूं उसके स्टीयरिंग फीडबैक की तो काफ़ी अच्छा और पावरफुल स्टीयरिंग फीडबैक है और हाईवे स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी है। I wish इसमें एक सौ पचहत्तर की जगह एक सौ पचासी या एटलीस्ट एक सौ पचानवे मिलीमीटर के टायर्स आते या टायर प्रोफाइल होते तो एक ज़्यादा वाइजर ऑप्शन होता है, हैंडलिंग एंड कंफर्ट जोन और इम्प्रूव्ड होती। बट HONDA की मोस्ट ऑफ the cars की तरह इस गाड़ी में भी टायर थोड़े से स्किनी दिए गए हैं। one seventy five slash sixty five radial fifteen inches के आपको टायर्स मिलते हैं, तो कहीं ना कहीं मैं कहूँगा कि टायर्स के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ ज़रूर किया है हल्का सा। प्रैक्टिकलिटी के मामले में this is a must buy car. Nuclear family की बात हो या फिर चार पांच मेंबर्स की फैमिली की बात हो, या फिर एक आप ऐसी गाड़ी प्लान कर रहे हो, एक ऑल्टरनेट प्लान कर रहे हो जो सेवन सीटर के साथ में पैरेलल चल सके आपकी बड़ी गाड़ी के साथ में, तो this would be a great choice. I would recommend this car over uh, many other such cars. So yes, this is a better choice over uh, any other car in this segment. एक value for money product जरूर है। So this was all for today. I just hope कि आपको ये वीडियो आई होगी पसंद। पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलेगा मेरे चैनल को, because मैं कुछ रेगुलरली ही ऐसी ही वीडियोस आपके लिए बनाता रहता हूँ। आपकी कोई रिक्वेस्ट है किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे तो फॉलो कीजिए मुझे इस इंस्टाग्राम आईडी पे एंड वहां पर अपनी रिक्वेस्ट सेंड कीजिए, मैं जरूर उसको कंसिडर करूंगा अगर मुझे टॉपिक वायबल लगा तो। Until for the next time, bye bye, take care and keep loving your car. Do drive safe, take care.